इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे सीम कुशकर सिंग धामी के साथ कुल आठ मंत्रियों ने ली शपत 21 साल में पहली बार महिला स्पीकर चुनी गई उत्राखन को मिली पहली महिला स्पीकर रितु खंडूरी को बनाया गया विधान सभा का अध्याक्ष आपको बता दे इस वक्त की बड़ी खबर उत्राखन के एतिहास में ये पहली बार हुआ है कि किसी राजनेतिक पाची को लगा तार दूसरी बार सत्ता मिली तो ये भी पहली बार हो रहा है कि कोई महिला विधान सभा की स्पीकर बनने जा रहा है, उत्राखन के राजनेतिक एतिहास में नया अध्या जुड़ गया है, भाजपा के पुर्व मुकमंती खंडूरी की बेटी रितु खंडूरी को विधान सभा स्पीकर बनाय जाने का ये बड़ा फैसला लिया गया है, उत्राखन के भाजपा ने ये नया एतिहास लिखा है, कोटवार सीट से चुनाव जीत कर उन्होंने अपने पिता की हार का बदला लिया था, अब इसके साथ ही अब पहली महिला स्पीकर बनकर एतिहास रच रही हैं, इस बाद की बड़ी कबर आपको बता दे, सीम पुशकर सिंग धामी के साथ कुल आर्थ मंत्रियों ने लिख शपत 21 साल में पहली बार महिला स्पीकर चुनी गई, उत्राखन को मिली पहली महिला स्पीकर